संसार में सबसे बड़ा पाप है नारी का असमान, नारी का मान भंकर्न क्योंकि ये अपराद क्यों नारी के शरीर को ही नहीं उसके मन और उसके आत्मा पर भी प्रहार करती है फिर प्रश्ण यह उड़ते हैं कि जिसने भी अपराद किया है उसे डंड किया दिया जाएं फिर कोई कहता है शारीरिख पीड़ा कोई कहता है मृत्यू दय तो इस अपराद का दंड मिश्चत करने से पूर कि ये जानना महतो पूरण नहीं है कि अपराद ही है कौन अब आप कहेंगे कि सरल सी बात है वही पुरुष जिसने स्त्री का मान भंग कि कि तो क्या ये पूर्णता सकते है क्या स्वयम के अपमान के लिए स्वयम के सम्मान को खोने के लिए कभी-कभी नारी स्वयम उत्तरदाई नहीं हो सकते सोच के देखें सम्मान खोने से बचने के लिए पहले सम्मान की सीमा पर दृष्टी रखना आवश्यक है रावन सीता का हरण इसलिए कर पाया क्योंकि सीता ने भूलीपन के कारण रावन का उस सीमा को लांगना सरल कर दी चिन्तु अशुक वाटिका में उसी सीता को रावन स्पर्ष तक नहीं कर पाया विए उसने रावन और उसके मध्य में तिनके की एक छोटी सी दीवार बना दी थे जीवन में ना कहना सीखे यदि कोई आपके सम्मान की सीमा को पार करने का प्रयास करे तो उससे वही रोकना सीखे आपके उपर उठे पहले हाथ को पहले कटाक्ष को वही रोक देना सीखे